Children, welcome to my channel Knowledge by Kasak. Today we will study chapter A Handful of Salt by class 6. A thin 61 year old Mahatma armed with nothing for a walking stick marches to the sea with a crowd of followers. यहाँ इंट्रोडक्शन में बताया गया है कि एक पतले 61 year old Mahatma Gandhi armed with nothing यानी जिनके हाथों में कोई हथियार नहीं है वो एक स्टिक के सहारे वॉक करते हुए सी की तरफ जा रहे हैं, जिनको फॉलो कर रहे हैं बहुत ही बड़ा एक लोगों का झुंड। Read what fascinates the two young boys in a small village in Gujarat as they wait for Bapu. यहाँ बताया, कहानी में बताया गया है दो यंग बॉयज़ के लिए जो कि गुजरात के छोटे से विलेज में बापू का वेट कर रहे हैं। Dhani and Gokul climbed up the tallest peepal tree. दो वो लड़के धानी और गोकुल जो कि पीपल के पेड़ के ऊपर चढ़ गए हैं। It was the best spot for a long distance view, क्योंकि ये वो स्पॉट है जो बेस्ट जहाँ से उनको व्यू दिख सकता है। वो दोनों ही वहाँ से काफ़ी काफ़ी दूर तक माइल्स में कच्ची सड़कों के किनारे बने हुए कच्चे घास फूस से ढके हुए झोपड़े साबरमती रिवर के रास्ते में जो बने हुए हैं वहाँ से साफ साफ दिख रहे थे। आज की मॉर्निंग में एक चमकती हुई सूरज की किरणें पड़ रही थीं। किसी को पता नहीं था कि वो प्रोसेशन कब आएगा। So the two boys had come prepared for a long wait. इसीलिए वो दोनों ही लड़के लंबे समय वेट करने के लिए तैयारी के साथ आए थे। उन्होंने क्या तैयारी की थी? उन्होंने अपने साथ छोटे से कपड़े में बंडल ऑफ चपाटीज बांधी हुई थी और थोड़े से बनाना ले लिए थे ताकि लंबे समय तक वो वहाँ वेट कर सके। Dhani turned to his friend and asked. Dhani ने अपने फ्रेंड गोकुल से पूछा, How will we know when Bapu is coming? क्या हमें कैसे पता पड़ेगा कि बापू आ रहे हैं? क्या यहाँ ड्रम बजने लगेंगे? लोग गाना गाते हुए दिखेंगे, डांस करते हुए दिखेंगे? Gokul grinned and shook his head. Grinned, you can write the meaning children, a sharp smile. तो यहाँ वो एक प्यारी सी मुस्कान के साथ बोलता है सर हिलाते हुए, तुम्हें क्या लगता है यहाँ कोई नौटंकी का शो चलने वाला है? Village had been talking of nothing else but the march for days. पूरे विलेज में सिर्फ मार्च की ही बातें चल रही थी काफ़ी दिनों से। From what I can understand, Gokul began, Bapu will go to the seaside and make salt. इतने दिनों से जो विलेज में बातें हो रही थी उससे गोकुल बोलता है मुझे यही समझ में आया है कि बापू सी साइड यानी नदी के किनारे जाके सॉल्ट बनाएंगे, नमक बनाएंगे।
Salt! Why salt? Dhani asked astonished. Dhani बिल्कुल अचंभित होके पूछता है, सरप्राइज होके, सॉल्ट? क्या सॉल्ट? नमक? Burning English goods, wearing khaki, that made sense. अंग्रेजों की बनाई हुई चीज़ें, खाकी, सब जलाना, खादी न पहनना, ये समझ में आता है। बट इतने लंबे समय तक पैदल चलना and then instead of a big and exciting bonfire of foreign goods make salt. और अंग्रेजों की बनाई चीज़ों को जलाने के, आग में जलाने के बजाय नमक बनाना, ये मुझे समझ नहीं आया। Do you know all Indians have to pay sales tax to the British government? इस, इस पे गोकुल बोलता है, क्या तुम्हें पता है कि हम सबको ब्रिटिश के सामानों पे और सॉल्ट पे बहुत बड़ा टैक्स पे करना पड़ता है गवर्नमेंट को, और यहाँ तक कि जो पुअर पेजेंट्स हैं, किसान हैं, उनको भी टैक्स पे करना पड़ता है। Bapu is protesting because he think it is a very unfair tax. और बापू इस चीज़ का विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है सॉल्ट पे टैक्स एकदम नाजायज़ है, अनफेयर है। By law we are not allowed to make salt. और कानून को बताया जा रहा है कि महात्मा गांधी उस चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि गवर्नमेंट हम लोग को सॉल्ट बनाने की भी परमिशन नहीं दे रही है। So he will defy the law and make salt himself. इसीलिए वो ये इस लॉ को तोड़ के खुद की सॉल्ट बनाएंगे। People all over the country will break the law at the same time by making salt. और पूरी कंट्री में उसी टाइम पे सारे लोग इस लॉ को तोड़ेंगे और सॉल्ट बनाएंगे। वाह, Dhani grinned. He is clever, isn't he our Bapu? हाँ, वाह, क्या बात है, बापू तो बहुत क्लेवर हैं, क्या है ना? The two of them leaned back against the friendly trunk of the tree. दोनों ही ट्री ट्रंक में लेट जाते हैं, उसके सहारे बैठे रहते हैं। उनकी लीव्स और ब्रांचेस जो कि ठंडी ठंडी हवाओं से उनको स्लीपी फील होता है। Any idea when they will be there here? He yawned. तभी धानी बोलता है कि कोई आइडिया है वो यहाँ कब आएंगे? इस पे गोकुल उनको आंसर करता है, Bapu said they plan to start early this morning. Usually it's only a few hours walking from the Sabarmati Ashram. बापू ने प्लान किया था कि वो अर्ली मॉर्निंग ही स्टार्ट करेंगे और कुछ ही घंटों में साबरमती आश्रम पहुंचेंगे। Then he should be here any time now, Dhani said excitedly. Excitement में धानी बोलता है फिर तो वो यहाँ किसी भी समय आ जाएंगे।
They squinted eagerly down the road and together yelled, They are coming. दोनों थोड़ा क्लोज धीमी सी आँखें खोल के देखते हैं। दूर तक देखने के लिए जो कोशिश की जाती है स्क्विंटेड यहाँ हम आपको मीनिंग भी दी गई है looked with partly closed eyes to see clearly जब हम दूर के डिस्टेंस देखने के लिए आँखों को सिकोड़ के देखते हैं, उस तरह देखते हैं रोड के उस तरफ़ और दोनों एक साथ चीख पड़ते हैं। अरे वो आ रहे हैं। The procession looked like a moving white stream flowing towards them ऐसा लग रहा था सफ़ेद नदी की तरह प्रोसेशन उनकी तरफ़ बहता चला आ रहा है। The boy sat up and the villagers under the tree got to their feet craning their necks वहाँ पे दोनों लड़के देख रहे थे कि विलेजर्स ट्री के नीचे अपने पेड़ के नीचे लोग भी खड़े कर अपने पैरों पे खड़े हो जाते हैं। The white river kept coming closer और ये रिवर की तरह जो प्रोसेशन था वो उनके पास आ कंटिन्यूली आता जाता है। Leading the way at a brisk play pace with was a thin figure clad in a short white khadi dhoti. यहाँ पे किड्स ये आप अंडरलाइन कर लीजिए क्योंकि अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है महात्मा गांधी का डिस्क्रिप्शन फिजिक फिजिकली वो कैसे दिख रहे थे उस टाइम। तो यहाँ लिखा हुआ है leading the way at a brisk pace तेज़ी की रफ्तार से पूरे ही समूह को लीड करते हुए कैसे एक thin figure clad in a short white khadi dhoti, पतले से फिगर वाले, पतले से काठी के इंसान, सफ़ेद रंग की खादी की धोती पहनी हुई। And with a large khadi shawl wrapped over his torso उनके कंधों पे वाइट कलर की शॉल खादी की ओढ़ी हुई। He strode down the road leaning against a tall walking stick वो झुकी हुई रोड की तरफ़ बढ़ते हुए एक स्टिक के सहारे टॉल स्टिक उनके हाथ में। Dhani stared at the small grandfatherly face the bald head and the round spectacles, the watch swinging at his waist, and thought in triumph, ah, so this is Bapu. वो बोलता है धानी उसको स्टेयर करता है कि ये तो ग्रैंडफादर के फेस की तरह है बिल्कुल हमारे ग्रैंडफादर उनके सर पे बाल नहीं थे राउंड सर्कल कलर गोल गोल स्पेक्टिकल्स लगे हुए चश्मा लगा हुआ और एक वॉच उनकी वेस्ट पे टंगी हुई।
और खुशी के मारे वो बोलता है हाँ ये है हमारे Bapu, Mohandas Karamchand Gandhi. Bapu was also the Mahatma और द ग्रेट सोल. उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था, जिनको बापू, महात्मा, ग्रेट सोल इन तीन नामों से भी रेफर करते थे, सब बुलाते हैं प्यार से। He looked like a benign grandfather, someone who should be sitting on a charpoy in the village square under a shady tree. वो बिल्कुल एक बूढ़े से kind, benign, kind and gentle grandfather, दादाजी की तरह दिखने वाले, जिनको इस उम्र में एक चारपाई पे, विलेज के जैसे ग्रैंडफादर्स चारपाई पे बैठे रहते हैं, बैठा रहना चाहिए था एक शेडी ट्री के नीचे। ये करने के बजाय यहाँ he was leading the long march to freedom. हम आज़ादी के लिए इतनी बड़ी मार्च को लीड करते हुए दिख रहे हैं। He walked steadily, busy talking to the people beside him, और कंटिन्यूसली वो चलते जा रहे हैं, लोगों से बात करते हुए जो उनके साथ चल रहे हैं। Once in a while someone would run up to garland him. इसी बीच चलते चलते के बीच ही कोई उनको माला पहना रहा है को, तो वो उनको जेंटली स्माइल कर रहे हैं, और वहीं कोई उनके पैर छू रहा है, touch his feet and he would raise a hand and blessing. Bless करते हुए उनको हाथ से ब्लेसिंग्स भी दे रहे हैं, लेकिन ये सब वो नॉन स्टॉप कर रहे हैं बिना रुके चलते चलते, और एक सरप्राइजिंग स्पीड की तरह। For a man who looked so frail, इतने कमज़ोर, फ्रेल मीन्स वीक दिखने वाले आदमी कैसे इतनी अच्छी स्पीड में चलते जा रहे हैं। People join the march from both sides of the road. दोनों तरफ से रोड के लोग उनको ज्वाइन करते जा रहे हैं। And the white river kept getting longer and longer, और ये सफ़ेद नदी प्रोसेशन की बढ़ती ही चली जा रही है। आदमी, औरतें, बच्चे, all were going to make salt. आज सब सॉल्ट बनाने के लिए उनको ज्वाइन कर रहे हैं। By now the boys were hanging out of the tree. अब वो पेड़ से उस, उसके लिए उतरने की कोशिश कर रहे थे। Gandhi ji kept coming closer and then he was right below the tree. Gandhi ji continuously पेड़ की तरफ आ रहे थे और अब वो बिल्कुल पेड़ के नीचे आ चुके थे, और वो उन दोनों यंग फेसेस को मुस्कुराते हुए जो देख रहे थे, looking down with such adoration and smiled. दोनों ही लड़के प्यार से उनकी तरफ देख रहे थे। गांधी जी ने भी उनको देखा। Dhani looked at Gokul and in a flash the boys scrambled down the tree and ran to join the crowd of people walking with him. Dhani और गोकुल ने दोनों को एक दूसरे को देख के दोनों ही पेड़ के नीचे उतर आए और उस क्राउड को ज्वाइन किया। They forgot about what their parents would say वो उस टाइम भूल गए कि उनके पेरेंट्स उनको क्या कहेंगे। They did not worry about the about what they would eat और how they would get back उनको उस समय किसी चीज़ की चिंता नहीं रही कि वो क्या खाएँगे, कैसे वापस जाएँगे। Half the village was going anyway आधे से ज़्यादा उनके पीछे, बापू के पीछे लोग गाँव के चल पड़े थे। Bapu had called them Bapu ने उनको बुलाया था। How could they say no वो उनको मना कैसे कर सकते थे? सो they walked सब चलते गए। It seemed as if the whole of India was walking them ऐसा लग रहा था पूरा इंडिया उनके साथ चल रहा है। There were also the white skinned British with metal boxes that they held to their eyes and clicked. यहाँ मेटल बॉक्सेस कैमरास को कहा गया है। वहाँ पे ब्रिटिशर्स भी थे जो कैमरे से उनकी फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे थे। A man told them that these boxes took pictures and Gokul realized with delight that his picture had been taken too. एक आदमी ने गोकुल को बताया कि ये इन बॉक्सेस से वो फ़ोटो खींच रहे हैं तो इसी में गोकुल बड़ा खुश होता है कि शायद उसकी भी फ़ोटो खिंची होगी। All the while the white river kept getting longer and longer ये सफ़ेद समूह बढ़ता ही चला जा रहा था क्योंकि लोग उसको ज्वाइन करते जा रहे थे प्रोसेशन को। Bapu chatting and smiling waving and nodding और बापू कंटिन्यूसली बात करते हुए स्माइल करते हुए, हाथ से वेव करते हुए लोगों को सर हिलाते हुए मार्च्ड ऑन चलते ही गए। They went through villages where the road was covered with leaves and flowers वो वहाँ पे चलते जा रहे थे विलेज में जहाँ रोड पूरा कवर था पत्तों से फ्लावर्स से mud puddles and stony tracks कहीं आ, मिट्टी भरा रास्ता कहीं स्टोनी ट्रैक्स पथरीला रास्ता बस वो चलते जा रहे थे। They soon stopped to rest for the hottest part of the afternoon afternoon जो कि दिन का सबसे गर्म पार्ट माना गया है होता है वो उस समय रुक जाते हैं। The village women brought food for everyone vegetables and chapatis तो वहाँ पे विलेज की औरतें वहाँ सबके लिए फ़ूड लाती हैं, जो फ़ूड में वो चपाटीज़ एंड वेजिटेबल्स लाती हैं। What is Bapu eating Dhani wondered Dhani को बहुत एंक्शियसली पूछने लगा कि बापू क्या खा रहे हैं? With all his walking he need lots of energy कि बापू को, बापू के लिए तो इस समय बहुत एनर्जी वाला खाना चाहिए। तो वो क्या खा रहे हैं? Gokul looked around at the people sitting nearby Gokul Gokul पास बैठे लोगों को देखता है। Some were dozing while others were huddled to together talking कुछ आपस में बात कर रहे थे, कुछ नींद के पीछे डॉजल कर रहे थे। The boys went close to one group of men एक ग्रुप के पास जाता है One of them wearing a dhoti and kurta, chewing paan and speaking in a heavy accent. एक आदमी जिसने धोती कुर्ता पहना रहता है, पान मुंह में खा रहा होता है और एक हैवी एसेंट, भारी आवाज़ से पूछता है, For how long do we have to walk? कितना लंबा हम लोग को चलना पड़ेगा? Another answered haltingly, Well, Sabarmati is in Ahmedabad and Dandi is one of the Bombay coastline. If calculated, that would be about 385 kilometers. तो वो बोलता है अंदाज लगाते हुए कि साबरमती अहमदा के अहमदाबाद के पास है और डांडी बॉम्बे कोस्ट लाइन में, तो लगभग हम लोग को 385 किलोमीटर्स चलना पड़ेगा। There was complete silence as everyone digested the long distance they would have to walk. तो कंप्लीट साइलेंस हो गया और सब सोचने लगे कि भाई इतना लंबा रास्ता अभी हम लोग को चलना है। And by my calculation the man continued, और वही आदमी कंटिन्यू करता हुआ बोलता है, मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से if we go the way we have started walking in the mornings and evenings, it will take us three or to four weeks. इसी तरीके अगर हम लोग मॉर्निंग एंड इवनिंग चलते रहे तो हम लोग को तीन से चार हफ्ते लग जाएंगे। Trust Bapu to think of something like this. Do you realize that for all those days the whole country will be hearing and thinking about us? क्या तुम्हें लगता है कि इसी इस दौरान जब तक हम लोग चलते रहेंगे पूरी कंट्री सिर्फ हमारे बारे में सुनेगी, हमारे बारे में सोचेगी? Nothing could help our cause more. He is initiating the nation by making salt. He truly is a brilliant man. Mahatma Gandhi एक ब्रिलियंट मैन है, ये सिर्फ हमारे लिए सिर्फ चलते ही जा रहे हैं। Uniting the nation by making salt, पूरे नेशन को यूनाइट करने के लिए। Just then the boys noticed a tall thin man coming towards them. He stopped near them. तभी इन बॉय ने नोटिस किया कि उनकी तरफ एक पतला आदमी चलता हुआ आ रहा है और उनके पास आके रुक जाता है। Both the boys and the man looked at each other in astonishment. Surprisingly boys और आदमी एक दूसरे को देखते हैं बिफोर ब्लर्टिंग आउट टुगेदर, और दोनों एक तीनों एक साथ बोल पड़ते हैं, What are you doing here? यहाँ पे ये आदमी होता है गोकुल का father. Gokul's father had also joined the march and they didn't even know. Gokul के फादर ने भी ये मार्च ज्वाइन किया होता है और उनको पता नहीं होता है। He shook his head. I should have Known you two would do something like this. Well, now it is time to go home. I know it is fun and you would like to go on, but it is a long walk to Dandi and it is not for small boys. तब गोकुल का फादर उसको बोलता है, मुझे पता था तुम लोग कुछ ऐसी हरकत करोगे, लेकिन अब समय आ चुका है, अब तुम लोग घर जाओ, क्योंकि बहुत, ये मैं जानता हूँ बहुत फन है, बट काफ़ी लंबा चल के जाना पड़ेगा। So now you both please return to home. Will you be going? Gokul wanted to know. Gokul ने सवाल किया, क्या आप जाओगे? His father shook his head. No, I am going back too with others from our village. नहीं, मैं भी वापस जा रहा हूँ। Bapu does not want us to leave our work. Bapu नहीं चाहते कि हम लोग अपना काम छोड़ें। There are others who will take our place at early village and town they go through. आगे कुछ और लोग हैं जो हम लोग की प्लेस ले लेंगे और इस प्रोसेशन को ज्वाइन करेंगे। Can we take another look at Bapu before we leave? Dhani asked and Gokul's father nodded. Dhani पूछता है, क्या एक बार फिर हम लोग बापू को देख लें जाने से पहले? उसमें उसका फादर बोलता है, सर हिला के उसको हामी भरते हैं। Gandhi ji was fast asleep on a charpai under the shade of a tree. उस समय गांधी जी को गहरी नींद आ गई थी चारपाई पे लेट के। They gave him one last admiring glance, आखिरी बार उनको एडमायरिंग नज़रों से देखते हुए, and began the long trudge home, और अपने घर की जगह तरफ वो टायरिंग वॉक करना स्टार्ट कर देते हैं। So children, hope you enjoyed learning with Knowledge by Kasak. Please like and subscribe my channel. Thank you.